नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत करते हैं आपके अपने YouTube channel Jaiswal coaching centre पर। दोस्तों आज की वीडियो हम बात करेंगे हिंदी के पेडागॉजी के टॉप यहाँ पे प्रश्न की बात करेंगे। यह पार्ट नंबर दोस्तों फोर है। इसके पहले हमने hindi pedagogy के तीन पार्ट अपलोड कर दिए हैं, तो आप यहाँ पे प्लेलिस्ट में आएगा बेल आइकन, तो आप लोग देख सकते हैं। चलिए दोस्तों, पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है। बहुत ही लाजवाब प्रश्न रहेंगे, सभी प्रश्न आपके एग्जाम के पैटर्न के अनुसार रहेंगे। पहला प्रश्न है, भाषा अर्जित करने के संदर्भ में सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। जो भाषा होती है उसको अर्जित करने के संदर्भ में सर्वाधिक महत्वपूर्ण क्या होता है दोस्तों? संचार माध्यमों का अधिक प्रयोग होगा, विद्यालयी परीक्षा प्रक्रिया होगा, भाषिक पठन सामग्री होगा या समृद्ध भाषा परिवेश होगा। तो भाषा अर्जित करने के संदर्भ में सर्वाधिक जो महत्वपूर्ण आ जाता है वो आपका आता है क्या? समृद्ध भाषा परिवेश। समृद्ध में आपका देखिए व्याकरण से पूरा सब कुछ आ जाता है। भाषा अर्जित करने के लिए जितना भी है आपका, चाहे कौन आगमन विधि हो, चाहे निगमन विधि हो, चाहे व्याकरण हो, चाहे सूत्र हो, कुछ भी हो, सब आपका समृद्ध भाषा परिवेश में सभी आपका आ जाता है। तो सबसे सर्वाधिक महत्वपूर्ण आपका हो जाएगा समृद्ध भाषा परिवेश। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न स्क्रीन पर है और प्रश्न यह है दोस्तों कि बहुभाषिक कक्षा में बच्चों की भाषाओं को स्थान देने के लिए आवश्यक है। कैसी है दोस्तों? हमारा देश जो है बहुभाषिकता वाला देश है। पल पल में यहाँ पे भाषा बदलती है। हर डिस्ट्रिक्ट में जाएंगे, जिला में जाएंगे, राज्यों में जाएंगे, पल पल में भाषा बदलती रहती है, लैंग्वेज चेंज हो रहती है। तो बहुभाषिक वाला अपना देश है। तो प्रश्न इसी से लिया गया है कि बहुभाषिक कक्षा में बच्चों की भाषाओं को स्थान देने के लिए आवश्यक है। यानी बच्चों की जी भाषा में स्थान देना चाहिए। बहुभाषिक जो कक्षा होती है, ठीक है, उसमें जो देखिए एक ही क्लास में कई सारे भाषाओं के बच्चे हो सकते हैं, तो इसलिए बच्चों की जो भाषा हो उसको सर्वप्रथम स्थान देना आवश्यक है। लेकिन क्यों आवश्यक है? शिक्षक बच्चे को मातृभाषा प्रयोग को स्वीकार करें, शिक्षक बच्चों की मातृभाषाओं में गीत कविता सुने, शिक्षक बच्चों की भाषाओं का ही प्रयोग करें, शिक्षक बच्चों को उनकी भाषाओं को व्यवहार में करने के लिए कहें। देखिए ये तो पूरा जोर हो जाएगा, भाषाओं का ही प्रयोग करें, ये भी आपका सही नहीं हो गया। तो घूम फिर के आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर यहाँ पे क्या होगा? शिक्षक बच्चों के मातृभाषा प्रयोग को स्वीकार करें। शिक्षक को बच्चे के जो भी मातृभाषा हो उसके प्रयोग का स्वीकार करना चाहिए। अगला प्रश्न आइए देखते हैं। यहाँ से प्रश्न दो तीन प्रकार के प्रश्न आते हैं दोस्तों। आठवीं कक्षा में पढ़ने वाली रुबीना लिखने में बेहद कठिनाई का अनुभव करती है। यानी आठवीं कक्षा में कोई एक छात्र है या छात्रा है, वह क्या है, बेहद लिखने में कठिनाई अनुभव करती। किसमें भैया? लिखने में होता है। तो लिखने में जो कठिनाई होती है उसे क्या बोलते हैं? डिस्ग्राफिया बोलते हैं, भाषाघात, भाषाघात बोलते हैं, डिस्कैलकुलिया बोलते हैं, डिसलेक्सिया बोलते हैं। तो दोस्तों सभी लोग जानते हैं जो लिखने संबंधी समस्या होती है या लिखने से जो ग्रसित होता है वह डिस्ग्राफिया आता है। डिस्कैलकुलिया यानी कि जोड़ घटाना गुणा भाग गणित से संबंधित अगर प्रश्न है तो आपका क्या है कि डिस्कैलकुलिया हो जाएगा और डिसलेक्सिया आपका भाषा से संबंधित हो जाता है। तो ये सारे प्रश्न आपके एग्जाम में आते हैं तो आपको पूरा कंठस्थ कर लेना है। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल ज्वाइन नहीं किया है Jaiswal Coaching Center, तो ये शिक्षा जगत का 2020 का अपडेट चैनल है और नंबर वन शिक्षा जगत का चैनल है दोस्तों, तो आज ही ज्वाइन कर लें Jaiswal Coaching Center. मैं आपके साथ vijaySir साथियों प्रश्न लेकर आपको डेली क्लासेस यहाँ में मिलेगी, सभी सब्जेक्ट की क्लासेस मिलेगी, वो भी आपके एग्जाम के पैटर्न के अनुसार सभी क्लासेस रहने वाली हैं। तो बात करेंगे यहाँ पे दोस्तों हिंदी भाषा के विविध रूपों में परिचित कराने में सर्वाधिक सहायक होता है। क्या होता है? जो आपकी हिंदी भाषा है उसके जो विविध रूप है, सही बात है हिंदी भाषा के विविध रूप हैं, लेकिन जो विविध रूप हैं उनको परिचित कराने में सर्वाधिक सहायक कौन होता है? हिंदी भाषा की पुस्तक व विज्ञापन हो गया, हिंदी भाषा की पत्रिका व पाठ्य पुस्तक हो गया, हिंदी भाषा के समाचार पत्र व विज्ञापन हो गए, या हिंदी भाषा का साहित्य व अन्य मुद्रा सामग्री होगा। तो दोस्तों यहाँ पर हिंदी भाषा के विविध रूपों से परिचित कराने में जो सर्वाधिक सहायक होता है वह आपका होता है, क्या हो जाएगा? हिंदी भाषा का साहित्य व अन्य मुद्रित सामग्री हो जाएगा, यानी D option is the right answer हो जाएगा। चलते नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला प्रश्न स्क्रीन पर है, भाषा सीखने और भाषा अर्जित करने में मुख्य अंतर का आधार नहीं है। देखिए क्या पूछा गया भैया, आधार नहीं है, यानी जो भाषा हम सीखते हैं, जो अर्जित करते हैं, उसका जो मुख्य अंतर होता है, अर्जित करना और सीखने का जो अंतर होता है उसका आधार नहीं है। क्या नहीं है भैया, यहाँ पे बताइए। देखिए सहजता, व्याकरण, भाषाई परिवेश, स्वाभाविकता। राइट आंसर क्या होगा? अगर आप लोगों को पता हो तो यहाँ पर जरूर आप कमेंट करें और Jaiswal Coaching Center को ज्वाइन कर लीजिएगा, रेड बटन जरूर उसको क्लिक कर लीजिएगा। तो भाषा सीखना और अर्जित करने का जो मुख्य अंतर होता है उसका आधार क्या नहीं होगा यहाँ पर। तो दोस्तों यहाँ पे आपका जो व्याकरण होगा यह आधार नहीं होगा, बाकी सहजता होगा, भाषाई परिवेश, स्वाभाविकता, ये सभी आपके भाषा सीखने और अर्जित करने का मुख्य अंतर है। लेकिन व्याकरण जो है आपका मुख्य अंतर नहीं आएगा। क्यों नहीं आएगा? क्योंकि व्याकरण जो है देखिए जो नियम से सीखते हैं, ठीक है, व्याकरण क्या है, नियम से सीखी जाती है, रटने की प्रवृत्ति भी है आपकी, ठीक है, आगमन निगमन ये सभी आपके व्याकरण से संबंधित आते हैं, ठीक, ठीक है। तो चलिए आइए नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ तो चलते हैं, इसका राइट आंसर व्याकरण हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन स्क्रीन पर है, अगला प्रश्न है। अगर समझ में आ रहे हो प्रश्न तो लाइक भी कर दीजिएगा, और एग्जाम में ऐसे प्रश्न आएंगे उम्मीद करता हूं दोस्तों आप लोग बिल्कुल सही मार्कर आएंगे, बिल्कुल सही टिक मार्कर आएंगे। प्रश्न यह है, पाठ में ठिठियाकर हंसने लगी। अगर कोई भी पाठ मान लीजिए छात्र छात्राएं हैं, पढ़ रही है, पाठ क्या है, पाठ में ठिठियाकर हंसने लगी, जैसा वाक्य अगर आ गया पाठ में ठिठियाकर हंसने लगी, ये आपका वाक्य आ गया, ठीक है।
ठिठियाना शब्द में आना प्रत्यय का प्रयोग हुआ है, जो आपका यहाँ पे ठिठियाकर आना, ठीक है, जो आना जो यहाँ पे प्रत्यय प्रयोग हुआ है, प्रत्यय क्या होता है, धातु या शब्द के पहले जो, अगर ये मान लीजिए धातु है, ठीक है, ये आपका शब्द है, तो पहले आपका उपसर्ग लगता है और बाद में जो लगता है वह आपका प्रत्यय कहलाता है, ठीक है, बाद में जो लगता है, तो वही यहाँ पर आपका आना यानी कि प्रत्यय प्रयोग हुआ है। तो आना प्रत्यय से बनने वाले चार सार्थक शब्द बनाना है, ठीक है। तो इस प्रश्न का स्वरूप को पोषित करता, किसको पोषित करतेगा, संदर्भ में व्याकरण, पाठ्य पुस्तकीय व्याकरण, प्रत्यय का समस्त ज्ञान, सूत्र शैली व्याकरण। दोस्तों हमेशा आपने बुक में देखा होगा, ठीक है, जब भी आप यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे एक से लेके आठ तक के क्लास के बच्चों की यहाँ पे पेडागॉजी है, ठीक है, वहाँ के लिए बात कर रहा हूँ दोस्तों। तो वहाँ पर देखिए अगर आना प्रत्यय लगाकर हमें काफ़ी सारे क्वेश्चन होते हैं कि आना प्रत्यय लगाकर ऐसा करिए, ठीक है, उपसर्ग उप उ प्रत्यय लगा के या आप आ, आ शब्द जो है आपका आ उपसर्ग लगा के इतने चार शब्द बनाइए, पांच शब्द बनाइए, सार्थक शब्द बनाइए, ऐसे प्रश्न आते हैं। तो ये वैसे यहाँ पर भी आना प्रत्यय लगाकर आपको चार सार्थक शब्द बनाना है। तो ये जो बनाना होता है, इस प्रश्न का जो स्वरूप है किसको पोषित करता है, ये आपके पाठ्य पुस्तकी व्याकरण को पोषित करता है। किसको पोषित करता है, पाठ्य पुस्तकी व्याकरण को पोषित करता है, क्योंकि पाठ्य पुस्तक जो हम पढ़ते हैं पाठ का, ठीक है, जो पाठ का पढ़ेंगे उसी से व्याकरण से आ जाता है ना कि आना अगर आ गया तो इससे हमें चार शब्द और बनाना है, ठीक है, तो आपको क्या आ जाएगा, ये व्याकरण से संबंधित आ जाएगा, ठीक है। तो चलिए अगला प्रश्न आइए देख लेते हैं स्क्रीन पर, बहुत ही अच्छा प्रश्न है। उच्च प्राथमिक स्तर पर डैश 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 परिचित कराने की प्रक्रिया पर बल दिया जाता है। अब बात आती है उच्च प्राथमिक स्तर पर, ठीक है, उच्च प्राथमिक स्तर पर जो है आपका परिचित कराने की प्रक्रिया पर बल दिया जाता है। किस पर बल देंगे भैया, अलंकार व छंद पर, साहित्यिक विधाओं पर, पठन प्रक्रिया से या लेखन प्रक्रिया से, ठीक है। तो एक बात समझ देखिए, इस प्रकार का प्रश्न हम एक और कर चुके हैं, आपको ध्यान देना कि प्रश्न आपका उच्च प्राथमिक स्तर के लेवल का है, ठीक है। तो यहाँ पर परिचित कराने की प्रक्रिया पर बल दिया जाएगा, आपके साहित्यिक विधाओं पर बल दिया जाएगा, क्योंकि साहित्यिक जो विधाएं होती इसमें लेखन भी आ जाएगा, पठन भी आ जाता है, अलंकार, सब साहित्यिक विधाओं द्वारा प्रक्रिया पर किस पर बल दिया जाता है, तो आपके साहित्यिक विधाओं पर परिचित कराने की प्रक्रिया पर बल दिया जाता है। अगला प्रश्न एक और ले रहे हैं दोस्तों उच्च प्राथमिक स्तर से। प्रश्न यह है, उच्च प्राथमिक स्तर पर व्याकरण सिखाने की किस विधि को आप सर्वाधिक महत्वपूर्ण एवं उपयोगी पाते हैं? उच्च प्राथमिक स्तर पर अगर आप लोग व्याकरण सिखाते हैं तो किस विधि को आप लोग सर्वाधिक महत्वपूर्ण उपयोगी पाते हैं? पाठ्य पुस्तक विधि को, अनुवाद विधि, आगमन विधि, निगमन विधि। सभी लोग कमेंट करके इसका आंसर बताएं। अगर आपकी नियुक्त अध्यापक के तौर पर, शिक्षक शिक्षिका के तौर पर होती है, जब आप बच्चे उच्च प्राथमिक स्तर लेवल पर आपका सिलेक्शन होता है, तो जब आप बच्चों को व्याकरण सिखाते हैं तो किस विधि का आप लोग सर्वाधिक महत्वपूर्ण या उपयोगी मानेंगे? ठीक है, तो किस का मानेंगे भैया? आगमन विधि का मानेंगे, आगमन विधि का मानेंगे, क्यों नहीं मानेंगे? ठीक है, क्योंकि यहाँ पर पहले क्या क्या दिया जाता है, पहले आपका उदाहरण दिया जाता है। आगमन विधि में पहले एग्जाम्पल दिया जाता है और आगमन विधि के प्रणेता कौन है? आपके अरस्तु है। ये आपको नोट कर लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न स्क्रीन पर है, उच्च प्राथमिक स्तर पर भाषा शिक्षण का उद्देश्य नहीं है। अगर उच्च प्राथमिक स्तर की बात करें, जो भाषा शिक्षण के उद्देश्य होते हैं इनमें से आपका नहीं है, कौन सा नहीं है, आइए देखते हैं। देखिए, भाषा के, भाषा की बारीकी और संदर्भ बोध को समझने की क्षमता का विकास ये तो होगा आपका। विभिन्न साहित्यिक विधाओं की समझ का विकास ये भी होगा। निजी अनुभवों के आधार पर भाषा का सृजनशील प्रयोग ये भी होगा। उच्च प्राथमिक स्तर पर भाषा शिक्षण का उद्देश्य, ठीक है। चौथा आपका क्या दिया है, भाषा के व्याकरणिक बिंदु की परिभाषा, परिभाषाओं को जानना, ये आपका दोस्तों उद्देश्य नहीं है। उच्च प्राथमिक स्तर का आपका भाषा शिक्षण का उद्देश्य आपका चौथा ऑप्शन नहीं है कि भाषा के व्याकरणिक बिंदु, जो आपके व्याकरणिक बिंदु होते हैं उनको परिभाषाओं को जानना, तो यहाँ पर ये आपका उद्देश्य नहीं है। ये तीनों आपके उद्देश्य हैं, चौथा ऑप्शन आपका उद्देश्य नहीं है। तो according to right, right option number fourth हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ और अगला प्रश्न स्क्रीन पर है, भाषा के नियमबद्ध प्रकृति को पहचानना और उसका विश्लेषण करना उच्च प्राथमिक स्तर पर भाषा शिक्षण का है। देखिए यहाँ पर काफ़ी सारे कंफ्यूज होते हैं, मैं बता देता हूँ कंफ्यूज क्या होते हैं। भाषा की नियमबद्ध प्रकृति को पहचानना और उसका विश्लेषण करना उच्च प्राथमिक स्तर भाषा शिक्षण का है, तो आप लोग क्या करते हैं, ये दो ऑप्शन सही होंगे। कोई मुख्य उद्देश्य लगा देता है, कोई उद्देश्य लगा देता है। देखिए समझिएगा बात को, भाषा की नियमबद्ध प्रकृति को पहचानना, किसको, नियमबद्ध जो प्रकृति होती है उसको पहचानना और उसका क्या विश्लेषण करना, यह दोस्तों मुख्य उद्देश्य में नहीं आएगा, यह आपका उद्देश्य में आ जाएगा। किसमें आ जाएगा? आपका तीसरा ऑप्शन यहाँ पे सही होगा, भाषा शिक्षण का यह आपका केवल उद्देश्य है, उच्च, ठीक है, मुख्य उद्देश्य यह आपका नहीं आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न स्क्रीन पर है और प्रश्न यह है कि उच्च प्राथमिक स्तर पर बच्चों के भाषाई आकलन की दृष्टि से सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न क्या होगा। ठीक है, उच्च प्राथमिक स्तर पर अगर आपको बच्चों के भाषाई आकलन का अगर दृष्टि से देखा जाए तो सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न क्या होगा, क्या होना चाहिए, क्या होना चाहिए भैया आपका नीलकंठ की नृत्य भंगिका को अपने शब्द चित्र में प्रस्तुत कीजिए, यह आपका सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न होना चाहिए। तो सेकंड ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन स्क्रीन पर है। अगला प्रश्न है, विद्यार्थियों की पढ़ने में रुचि जागने एवं भाषा ज्ञान में वृद्धि के लिए पाठ्य पुस्तक के अतिरिक्त क्या होना चाहिए। अगर विद्यार्थियों में पढ़ने की रुचि जगाने एवं भाषा ज्ञान में वृद्धि करने के लिए पाठ्य पुस्तक के अतिरिक्त क्या आपको करना चाहिए।
ठीक है, बच्चों में पढ़ने की रुचि हमें जगाना है, उन्हें भाषा ज्ञान में वृद्धि करवाना है तो पाठ्य पुस्तक के अतिरिक्त भी कुछ और पढ़ाना होगा। तो वो क्या चीज़ पढ़ाना है? तो समाचार पत्र पोस्टर निर्माण करवाना चाहिए, पठन सामग्री विकसित की जानी सकती है, शैक्षिक भ्रमण अधिकाधिक आयोजन की जाना चाहिए, पाठचर्या सहगामी क्रियाओं का अधिकाधिक क्या है आयोजन किया जाना चाहिए। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा दोस्तों, हमें कमेंट द्वारा जरूर बता सकते हैं आप लोग। ठीक है, क्या हो जाएगा राइट आंसर इसका, सभी लोग कमेंट करें प्लीज, क्या हो जाएगा। ठीक है, तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा शैक्षिक, क्या हो जाएगा, पहला ऑप्शन होगा या आपका तीसरा होगा। चलिए बताइए, दो ऑप्शन में कौन सही होगा। शैक्षिक भ्रमण का अधिकाधिक आयोजन किया जाना चाहिए। विद्यार्थी में पढ़ने व जागने भाषा अगर पाठ्य पुस्तक में आपको अतिरिक्त रुचि देना है तो क्या करेंगे आप लोग। चार ऑप्शन में आप लोगों को इसका आंसर कमेंट बॉक्स में बताना है, राइट आंसर क्या होगा। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट वीडियो में हम आप लोगों का इसका आंसर भी बता देंगे, इसका आंसर क्या होगा हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं दोस्तों। चलते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर दोस्तों, नेक्स्ट क्लास पर मिलेंगे शाम के भी आपकी चार बजे के समथिंग, चार या साढ़े चार बजे हम ले, लेते हैं क्लास दोस्तों। वो आपकी होगी पर्यावरण की क्लास चल रही है, जो कि साइंस का चैप्टर वहाँ पर चल रहा है दोस्तों, तो वो क्लास आपको लेना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और परिवार के साथ सारी खुशियाँ बांटते रहिए दोस्तों। जय हिंद साथियों।